और हमारे वीच में इस समय नबनीत रनाजी मौझूद हैं और इनको कों नहीं जानता भी तो फिलाल ये बहुत चर्चित में हैं इस समय पर हनमान चालीसा का सुंदर गायन इनोंने करवाया है खिया है और इस समय पूरी मीडिया में छा रही है तो लेकिन इनसे पूझे आते हैं तब-थब आप समय निकाल कर यहां पूँचती है तो हमारे बीच में जो यहां की सांसद हैं वो माजूद है तो निवीदन करूगा कि पुझे मारा सेचछे आकर आशिरवात करेंगे मंच पर आजाएं और मिनिवदन करूगा कि अमारे मंच परा जाएं अगरबाल तो आप सभी जिस तरीके से वो इस समय पर जैसे मैंने बताया एक वार जोड़ दात ताली जाकर आप सब लोग करें और यहां उनके साथ में और भी जो अत्तिय आएं वो भी पुझे मरसी से आशिवर प्राप्त करेंगे और जिस प्रकार वो हमेशा अपनी शेवा के रूप म में सेवा अधए तो रूप हर सै अरी महाराज आधन्यय पुझे यह कारण महाराज कि जो आज धर्म का कोई भी चैनल खुलें तो महाराज उस चैनल पे के लिए क्योंकि जिस शेत्र में हम काम करते हैं उस शेत्र में पॉजिटिविटी खुद में रखना और पॉजिटिविटी से समाज के लिए काम करने के लिए हमें भी कई बार ऐसी जरूरत पड़ती है कि रोज दिन में 10 मिन या 15 मिनिट भगवान के पवित्र शब्द हमारे तक पहुंचने बहुत जरूरी है तब हम लोगों तक पवित्र काम पहुंचा सकते हैं इसलिए और देवकी नंदन महराज के मैं इतना जरूर कह सकती हूं जब वो अमरावती में 2012 में आये थे तब मुझे एक साल हुआ था अमरावती की बहु बनकर पर जब वो आये थे यह पर और दश्रा मैदान में जब हमारा भागवत हुआ था तो हजारों के संख्या में तब भी संजुभो अगरवाल हमारे उनका पुरा परिवार शुबम अगरवाल से लेकर हमारे लपी भईया पवन भईया उपाद्या भईया जितने भी समाजिक हमारी एक तो अमरावती नगरी ऐसी है महाराज अंबा नगरी है रुक्मनी का माहिर है मैका है और इस मुझे लगता है जितना हमारा भुरिंदावन को मानने वाले लोग हैं उतने ही महाराश्र में अमरावती के भी मानने वाले लोग हमारे महाराश्र में हैं अंबा नगरी में जो भी आता है बहु भी अमरावती के, बहुत दिल खोल के उनका स्वागत करते हैं, पर महराज, जो भी यहां आता है, उसे अमरावती कुछ न कुछ जरूर देती है, पर आप जब भी यहां आएं, तो न्यान का सागर यह अमरावती को देखे गए हैं, इसमें कोई भी दुम्मत नहीं है। महराज, जब मैं कल महराज के जैसे पता लगा, शुबम का फोन आया, पवन भीया का, लपी भीया से बात हुई, उन्होंने कहा कि महराज आए, तो मैंने बुलती हूं कि रवी जी तो नहीं है, पर मैं ज़रूर आशिरवाद लेने आउंगी, क्योंकि दो हजार बारा में आश आशिरवाद दिया है, और जब मैं मिलने गई आशिरवाद लिया, इन्होंने सिर्वेकी का है, कि आप से मुझे कुछ चाहिए, मैं और लपी भीया बैटे तो मैंने कहा माहराज क्या चाहिए, मैं इतनी बड़ी तो नहीं कि मैं आपको कुछ दे पाऊं, जो आप सब को ग् आएगा, अगर ये सोच हमारे सब के बीच में आ गई, किसका क्या गलत होना है, इसके उपर विचार ना करते हो है, मेरे धर्म का प्रचार प्रसार और मेरे लोगों का कल्यान में किस तरीके से उसमें योगदान दे सकता हूं, या दे सकती हूं, उस पे काम करना बहुत जरूरत है, हमारे समाच को, हमारे धर्म को इसकी जरूरत है, और वो जरूरत अगर हमें पूरी करनी है, तो आप और हम कर सकते हैं, मैंने कुछ दिन पहले हनुमान चालीसा का पांठ की हमाराज, हमारे रवी नगर परिश्र में, संकट मोचन की याद तो हर किसी व्यक्ति को ये हिंदुस्तान में रहने वाले हर कोई संकट मोचन को तभी याद करता है जब संकट से आजुबाजु गिरा होता है और वो संकट मोचन को याद करने के लिए मुझे किसी के पांच जाने की जरुवत नहीं या किसी के सपोर्ट में जिंदगी में लेना है आप लोग जो करते हैं वो हम नहीं कर पाएंगे पर ये जरूर श्वर करना है कि हमारी पीडी को ये सिखाना बहुत ज़रूरी है कि अगर हम अपने धर्म का प्रचार-प्रसार नहीं करेंगे तो आनीवाली पीडी हमारा धर्म और हमारी संस्कृत ही भूल जाएगी इसे याद रखना ये हम लोगों की जवाबदारी है मैंने हनुमान चालीसा जो किया पुरे देश में हनुमान चालीसा मैं हो गया हनुमान चालीसा नवनीत राणा ने नहीं किया वो तो मेरा विश्वास है जो मुझे करना है और आगे भी करूंगी किसी ने बड़े जोड़ जोड़ से मेरे मुड़दाबाद के नारे लगाए महराज मुमबई तक मेरे नारे लगे अमरावती में भी कई विरोधों के नारे लगाए अगर धर्म का नाम लेना अगर गुना है तो नवनीत राना का मुड़दाबाद है अगर धर्म की याद दिलाना अगर गुना है तो मेरा मुड़दाबाद है और अगर धर्म का प्रचार प्रसार करना जरूरी है तो मैं उसके सबसे आगे रहूंगी जिन में जितनी ताक़ तो वो मेरा विरोध कर ले पर मैं आपने दरम को चोड़ कर कभी बाजू में नहीं हटोंगी मैं इतना ही बोल सकती हूँ कि महाराज आपने अपना वक्त हमारे अमरावती में ये दूसरी बार दिया है हम लोगों को कुछ पवित्र चीजें आप सिखा के जाएंगे पर मैं सब आप लोगों को इतनी विनंती करूँगी कि टाइम इस दी इंपॉर्टन फिंग इन लाइफ समय सबसे बहतरीन गिफ्ट है अपनी जिन्दगी में एक बार वो समय गया तो वापस कोई ला नहीं सकता अगर महराज ने अपना समय अमरावती को दिया है तो महराज की वानी से जो शब्द निकलते हैं वो अपने पल्लू में बानकर ज़रूर अपने लाइफ में करना बहुत ज़रूर है जहां पर हमको काम आएगा महराज जी आपके जो विचार अपने समाज को लेके आपने जो कल मुझ से डिसकुशन किया कि आने वाले समय में विरिंधावन में बहुत बड़ा अप धर्म के प्रचार प्रसार के लिए जो आप कार्य कर रहे हैं उसमें आपने आच्छे ही हमें बताया है कि आपको आना है और हम ज़रूर आएंगे और जितना मैक्सिम होगा हमारी अमरावती में भी भी वो मैसेज सभी के घरों तक हम पहुंचाएंगे कि विरिंधावन जो पवित्र स्थान पे पवित्र जगा पे जो महाराज धर्म के प्रचार प्रसार के लिए शुरूआत कर रहे हैं हमारा विश्वास ही भगवान है जहां विश्वास कर लिया उसी चीज में भगवान है फर माता-पिता की जो सेवा करता है मुझे लगता है वो सबसे बड़ा भगवान हमारे माता-पिता ही होते है तो जितने यंग्स्टर्ज है महाराज मैं हमेशा उन्हें कहती हूँ कुछ भी करो जिंदगी में पर पेरेंस को उनकी सेवा करके उनका आशिरवाद लेना बहुत ज़रूरी है एक वो ही आशिरवाद है जो बिन स्वार्थ आपके पीछे और आपके सर पे आशिरवाद के रूप में जितने बड़े हैं उनके सामने अगर नमरता से अगर आप जुक जाएंगे तो वो आपको आशिरवाद ही देंगे अगर वो नमरता हमने अपनी जिंदगी में उतार ली तो मुझे लगता है नमरता आपको बहुत बड़ा बना देंगे जो जुकता है वो ही बड़ा होता है तो जुकना जिसने जिन्दगी में सीख लिया, उसने सब चीज़ें अपनी जिन्दगी में पाली, तो येकी चीज जुकने में आ सकती कि नमरता सबसे बड़ी, ताकत आज की जिन्दगी में है, आज कल पैसे सभी के पास है, आज कल ऐसा कोई नहीं जिसके पास पैसा और धन पर जिसके पास नमरता है, वो सबसे बड़ा धनवान है, यह चीज जितने जिन्दगी में उतार ली, वो सबसे बड़ा धनवान आज जिन्दगी में बन गया, इसलिए मैं ज्यादा कुछ आपके पीट से नहीं कहूंगी महाराज, पर आप से आशिरवाद लेने से, मुझे य ब्रुंदा बना के आपके आशिरवाद लेके आगे भी उसी तेजी से और पॉजिटिव से काम करूंगी, हमारे लपी भईया, पवन भईया, उपादया भईया, हमारे अगरवाल पुरा परिवार, जितने भी भावी वक्त यहाँ पर आये हैं, सबी को इतना ही कहूंगी, बड़ों से आशिरवाद लेते हुए, सरिफ टाइम का अच्छा उपयोग जर जिन्दिगी में किया, तो बहुत कुछ हम कर सकते हैं, उतना ही आप लोगों से कहूंगी और बड़ों से आशिरवाद, छोटों को धेर सारा प्यार देते हुए, अपने शब्दों को इते ही व राम करूंगी.